dipika kakar और shoaib ibrahim अपने बेटे रूहान से बहुत प्यार करते हैं। दोनों अपने बेटे के लिए बेस्ट करने की कोशिश करते रहते हैं। शोएब ने कुछ दिनों पहले अपने व्लॉग के जरिए बताया था कि बेटे रूहान ने उन्हें अब्बा कहा था। रूहान ने पहली बार अब्बा बोला था, जिससे शोएब बहुत ही ज्यादा खुश थे और इस वजह से वो बेटे के लिए खास गिफ्ट भी लेकर आए। दरअसल शोएब ने एक नया वीडियो शेयर किया है जिसमें वो कहते हैं कि रूहान ने मुझे पहली बार अब्बा बोला है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि उसके लिए एक गिफ्ट लूँ। मैं इसके लिए कुछ स्पेशल लेना चाहता हूँ। इसके बाद शोएब टॉय शॉप पर जाते हैं और रूहान के लिए एक रेड फरारी गाड़ी लेते हैं। शोएब कहते हैं कि मैं रूहान के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ी लेना चाहता था, लेकिन अंधेरी में नहीं मिली तो फिर मैं बांद्रा आया। रूहान अब बैठने लग गया है तो मैंने सोचा ये सही टाइम है, मैंने उसके लिए रेड फरारी ले ली है। अच्छी बात ये है कि ये एक ही पीस बचा था और वो हमने ले लिया। पहली बार मैंने रूहान के लिए शॉपिंग की है और मुझे मजा आया। शोएब फिर बेटे को गाड़ी में बैठाते हैं और रूहान भी काफी एंजॉय करता हुआ नजर आता है। रूहान अपनी राइड को काफी एंजॉय कर रहा होता है। वैसे शोएब इसके अलावा और भी कई गिफ्ट्स लेकर आते हैं। इस दौरान काफी एक्साइटेड भी दिखाई दिए। आपको बता दें, शोएब को लास्ट टाइम झलक दिखला जा 11 में देखा गया था। इस शो में शोएब के डांस को काफी पसंद भी फैंस ने किया था। हालांकि वो शो नहीं जीते थे, बल्कि मनीषा रानी झलक दिखला जा 11 की ट्रॉफी को अपने नाम की। ऐसा भी कहा जा रहा था कि शोएब अब खतरों के खिलाड़ी 14 में नजर आएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, क्योंकि खतरों के खिलाड़ी 14 की पूरी टीम अब रोमानिया पहुंच चुकी है, जहां पर स्टंट्स भी शुरू हो चुके हैं। वेल, आपको shoaib ibrahim का उनके बेटे रूहान को दिया ये खास तोहफा कैसा लगा, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।